Hello friends, मेरा नाम है Nitin. Welcome to my channel English Hinglish 24x7 by Nitz. दोस्तों इंग्लिश याद करना नहीं, इंग्लिश में बात करना सीखिए। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप नेचुरल इंग्लिश बोलना चाहते हैं तो उसके लिए हमें डेली यूज इंग्लिश को एक्टिवेट करना पड़ेगा। मीन्स ऐसी चीज़ें हमें सीखनी पड़ेंगी जो डेली और रेगुलर बेसिस पे आप उसको यूज़ कर पाएँ, जिससे आपकी जो इंग्लिश है वो बहुत तेज़ी से इंप्रूव हो जाए। आज के video में दोस्तों आपको मैं ऐसे दो वर्ड्स बताने वाला हूँ जो रेगुलर बेसिस से बहुत ज़्यादा बार हमारे सामने आते हैं और काफ़ी सारे लोग इनको लेकर कंफ्यूज हो जाते हैं। दोस्तों आज के video में हम बात करने वाले हैं दिस और दैट। बहुत सारे लोग मुझे अक्सर मैसेज करते हैं कि सर दिस और दैट को कहाँ यूज़ करना है। तो दोस्तों आज के video में मैं दोनों वर्ड्स में आपको डिफरेंस भी बताऊंगा और इनको कैसे आप यूज़ कर सकते हैं वो भी बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट करे video को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि हम दो वर्ड्स की बात करने वाले हैं, पहला वर्ड है दिस और दूसरा वर्ड है दोस्तों दैट। सबसे पहले हम इनकी हिंदी समझते हैं। दोस्तों this word की हिंदी होती है यह और that word की दोस्तों हिंदी होती है वह। तो समझ में आ गया, दिस को हिंदी बोलते हैं यह और दैट को हिंदी में बोलते हैं वह। अब दोस्तों अगर हम हिंदी में बात करें कि ये दो वर्ड्स हम कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं, जब भी कोई चीज़ हमारे पास होती है, मान लीजिए मैं इस मार्कर की बात करूं और ये मेरे पास है, तो मैं इसके लिए वर्ड लगाऊंगा यह, क्योंकि कोई भी चीज़ हमारे नियर बाय होती है यानी कि हमारे पास होती है तो हम उसके लिए यह वर्ड लगाते हैं। और जब कोई कोई चीज़ दूर होती है तो हम हिंदी में उसके लिए वह वर्ड लगाते हैं। लॉजिक समझ में आ गया दोस्तों? पास में कोई चीज़ है तो हम उसके लिए यह वर्ड लगाते हैं और कोई चीज़ हमसे दूर है तो उसके लिए हम वह वर्ड लगाते हैं। यही दोस्तों लॉजिक इंग्लिश में भी आपके लिए काम करेगा। कोई चीज़ आपके पास है तो उसके लिए आप लगाएंगे दिस और कोई चीज़ दूर है तो वहां पे आप लगाएंगे दैट। अब कुछ जल्दी से एग्जाम्पल से हम इनको समझ लेते हैं। डिफरेंस दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा, हिंदी से ही दोनों में अंतर समझ में आ गया, यह है और वह है। और मैंने वैसे भी आपको प्रैक्टिकली समझाया है, कोई चीज़ पास है तो दिस और दूर है तो दैट। अब दोस्तों हम एक एग्जाम्पल लेते हैं जिससे आपको ये इजीली समझ में आ जाए। एक दोस्तों कॉमन सा सेंटेंस है जो रेगुलर बेसिस हम लोग यूज करते हैं। मान लीजिए आप कहीं जाते हैं तो कुछ हम खरीदने की कोशिश करते हैं या कोई चीज़ आपकी आंखों के सामने ऐसी आती है जिसके बारे में आप नहीं जानते, तो एक क्वेश्चन दोस्तों हमारे मुंह से अक्सर निकलता है, यह क्या है, है ना दोस्तों। आपने अक्सर सुना होगा यह क्या है। जब कोई चीज़ हमारे पास है, मान लीजिए मैं आपको ये दिखाऊं और आपको नहीं पता तो आप मुझसे कहोगे यह क्या है। तो दोस्तों जब हम इसको बोलेंगे इंग्लिश में तो हम इसको कहेंगे what is this. याद रहेगा दोस्तों, जब कोई चीज़ पास में है तो हम इसको कहेंगे what is this, है ना दोस्तों। अब इसके हम लोग आंसर की बात करते हैं। मान लीजिए आपने मुझसे पूछा what is this और मैं इसका आंसर आपको दोस्तों क्या दूंगा, यह एक मार्कर है। याद रहेगा दोस्तों, यह एक मार्कर है, तो मैं आंसर क्या बोलूंगा, this is a marker. बस दोस्तों यही सिंपल सा लॉजिक है। कोई चीज आपके पास में है और उसके बारे में आप क्वेश्चन कर रहे हैं तो क्वेश्चन आप करेंगे व्हाट आगे लगा देंगे, यह क्या है तो what is this. और जब मैं इसका आंसर दूंगा तो यह एक मार्कर है तो this is a marker, यह एक कार है तो this is a car, यह एक बाइक है तो this is a bike. और ये समझ में आ गया दोस्तों, जब भी कोई चीज पास में हमारे जिसको हम पॉइंट कर रहे हैं तो वहां पे हम लगा देंगे दिस और दिस लगा के हम उसके आगे बारे में बोल देंगे। रेगुलर बेसिस पे जहां भी आप बोलते हैं वहां आप दिस लगा के इस तरह से बोल सकते हैं। यह एक दरवाजा है तो this is a door. अब बात करते हैं हम दूसरे वर्ड की जो था दैट, जिसकी हिंदी दोस्तों मैंने आपको बताई होती है वह। अब दोस्तों इसका हम एग्जाम्पल लेते हैं, कोई चीज पास में है तो यह क्या है। अगर दोस्तों कोई चीज दूर है तो मैं मान लीजिए किसी शॉप पे खड़ा हूं तो मैं कैसे बोलता हूं वह क्या है, है दोस्तों। पास में है तो हम कहेंगे यह क्या है और दूर है तो हम कहेंगे वह क्या है। जब आप हिंदी में बोलते हैं वह क्या है तो इंग्लिश में आप उसको कहेंगे what is that.
समझ में आ गया दोस्तों? पास में कोई चीज है तो दिस और दूर में कोई चीज है तो दैट। वह क्या है तो व्हाट इज दैट। और मैं आपको बताऊं कि वह मार्कर है तो मैं इंग्लिश में क्या बोलूंगा, दैट इज अ मार्कर, है ना दोस्तों। वह एक कार है तो दैट इज अ कार। वह एक पेड़ है तो दैट इज अ ट्री। सिंपल से दोस्तों समझ में आ गया, पास में कोई चीज है तो दिस और दूर कोई चीज है तो दैट। बस दोस्तों इनको छोटे छोटे एक्सप्रेशन आप बना सकते हैं और जब भी regular basis morning to evening जब भी ये वर्ड्स आपके सामने आए इनको यूज कीजिए, फिर देखिए आप कितनी तेजी से इनको यूज कर सकते हैं। दिस और दैट दोस्तों बहुत ईजी है और बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है हमारी डेली लाइफ में, इसलिए मैंने आपको बताया इनका अंतर और इनका यूज। अब छोटे छोटे एक्सप्रेशन आप डेली लाइफ में बोलिएगा, फिर भी कोई प्रॉब्लम आए तो प्लीज़ मेरे WhatsApp नंबर पर या कमेंट में जाके मुझे बताइएगा ताकि मैं आपकी हेल्प कर पाऊंगा। आई होप सो दोस्तों आपको आज की video काफी अच्छी लगी होगी और इस video को देखने के बाद आप दिस और दैट में अंतर भी समझ गए होंगे और इनको यूज करने का तरीका भी समझ गए होंगे। अगर दोस्तों video अच्छी लगी है तो उसको लाइक जरूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ भी शेयर करना मत भूलिएगा ताकि वो लोग भी इसका बेनिफिट उठा पाएं। अगर आपको मेरे चैनल से कुछ भी बेनिफिट मिल रहा है, आपकी इंग्लिश इंप्रूव हो रही है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल पाए और कोई भी यूजफुल video आपसे मिस ना हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट video में एक नए topic के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।